तो आज की वीडियों बात करनें वाले जुकाम के बारे में जो कि काफी अध़ कॉमन हो चुका है और आपको इजली किसी भी पेशेंट पे दिखने को मिल जाथ है क्योंकि इसके होने की काफी साही रीजन्स होते है जो कि आज के हम इस बिंस करने केंवाले हैं और हम बलकुर treatment के बार हम बात करेंगे आगरियार कौन जी यूज़ करनी चाहिए जिससे की पेशेंट वो जल्द से जुकाम से recover हो सके तो चलिए फिर आज कम बीडियो स्टार्ट करते हैं तो ज़सागी मैंने आपको बताया थे के जुकाम होने के काफी सारे रीजन होते हैं लेकिन अगर किसी भी पेशेंट को जुकाम हो जादे तो उसमें क्या कर सिंप्टम्स दिखने को मिल सकते हैं जिससे की डॉक्टर वो इदिली कर लेते हैं तो यहां पर मैंने कुछ इंप्टम्स लिख रगे हैं जो कि आपको यहां पर जानना ज़रूरी है तो हमारे सफ़ेले संप्राम में वह हमारा रनी नोज जो पेशेंट होगा उसकी नाग बहेगी और जो नेक्स्ट है वह हमारा सौर्ट तो यहां पर देखिए आपका गला खराब हो जाएगा फिर ज में कंजेशन की मतलब उसमें ऐसी दिक्कत दिखने को मिल सकती है और आपको चक्कर भी आ सकते हैं जो कि एक तरह के एलेजिक रियक्शन नी हो दाय जुगामकार फिर जो नेक्स्ट है वह हमारा फीबर पेशेंट को भुखार भी आ सकता तो यह तो कुछ कुछ कॉमन सिम्ट के बारे में तो यहां पर कुछ इंपृटेंट कोदे जयो हमारा कBeं होता है वो सकता है और जब आप उससे बात में बात क्यों तूसका जो ड्रॉपलेट है वह आपकी बोड़ी पर आज आता है तो उसके थ्रूबी आपको जुकाम मेंं वह हो सकता है तो उसी कंप ड्रॉप फडुट इंफेक्शन बोलते हैं पर जो नेच्ट पारak कोंटामिनेशन अगर आप गंदा खाना खाते हैं या आप गंदा पानी पेते हैं तो उसकी बज़ाई से भी आपको जुकाम हो सकता है और जो सबसे बड़ा फैक्टर है कि मौसम का चेंज होना तो जो सीजनेवल चेंजेश होते रहते हैं तो उसके बज़ेश भी जो जुकाम हो सकते क्योंकि काफी सारे लोग होते हैं यह कासकर बच्चों में देखा गया क्यों इनकी इम्मुनिटी इतनी स्ट्रॉंग नहीं होती है कि वो जुकाम से लड़ सके तो इस जो मैंने लेकिन आपको इन दोनों में से एक यूज करने हैं तो सबसे ज्यादा वह हमारी सेफडो टॉक्जिम के नाम से जो की मॉनुसर्प के नाम से काफ़ एदा पॉपुलर है तो ये भी काफ़ एदा प्रिस्क्राइब की जाती है फिर जो नेक्स्ट एप वह हमारी के नाम से भी काफ़ एदा पॉपुलर है और आपको इन दोनों में से एक ही यूज करना जो की काफ़ी अच्छा काम करते हैं आपको जुकाम को रोकने में और अगर हम बात करें इसके डोजिस की तो आपको ये शोय शाम दिन में दो बार लेनी होती है और आपको ये कंडिशन हो गई है तो उस कंडिशन में हमें जो पूरा डोजर वो मिला के देना होता है तो यहां पर पेशन को पेन और फीबर है तो साथ में आपको कुछ ऐसी टैल बिट भी दी जाती है तो जो हमारे पास जो सबसे अधा बैस्ट मानी जाती है वह हमारी सूमो के नाम से इसके अंदर आपको निमो सुलैड और पैरासीटोम वाल का कॉमिनेशन मिल जाता है जो की एक तरह की नॉन इस्टरोडल एंटी इंप्लेमेंटरी ड्रेग है जो की आपकी इस चीज़ को काफी हद्त कवर कर लेती है तो यह टैल बिट भी आपको दिन में दो बार लेनी होत हैं तो सबसे ज़्यादा कॉमन और काफी दे सकते हैं अगर पेशन को साथ में चीखें भी आ रही है उसको हो रही है और बुखार भी और गोल्ड भी तो उस कंडिशन आपको सारे कॉल्ड का यूस करना क्योंकि इसके अंदर आपको सारे मिल जाते हैं जो कि इस चीज़ को क इसके अंदर आपको फैनी लाफरीन मिल जाता है और जैसे मिल जाते हैं जो कि आपकी जो जुकाम को आपकी खांसी काफी हद तक कंडॉर कर लेते हैं तो आपको इन दोनों में से एक ही टैबिट यूस करनी है तो जैसा कि मैंने आपको बताया थे कि अगर पेशन को बुकार लेनी होती है तो जब आप इन T analyst का उसका करेंगे तो पेशन वे हो सकता है क्यों सक्कmeक है वह इडिट करें उसमेंج जैसी दिक्कत हो सकती है क्योंकि इस एसी ड्रॉट है जो की इस चीज को कौस्द कर सकती है तो यहाँ पे देखिए अगर पेशन को इडिटीशन हो रही है तो उस condition में आपको साथ में पेंटापरजल टेलबिट देनी होती है अगर आपके पास पेंटापरजल नहीं है तो उस condition और रैनिटी टेलबिट का यूज़ कर सकते हैं जो कि ऐसी लोग के नाम से काफियदा popular है तो आप इनका यूज़ कर सकते हैं जो कि आप इसको जो पेंटापरजल टेलबिट है वो आपको खाली पेट देनी होती है जो कि आप पेशेंट को उजली प्रिस्क्राब कर सकते हैं और ये टेलबिट आपको स्वेशाम देनी होती है तो ये ते कुछ treatment जो की common cold में काफिद यूज़ किया जादा और इसे patient वो बहुत ही जल्दी रीकवर हो साता है और मैंने आपको जितनी भी tablet बताएं वो आपको हमेशा doctor की advice पर ही यूज़ करनी होगी तो उमीद करता हूँ आपको ये video information काफिदा पसंद आओगी तो फिल वीडियो को like कर दीजे और ऐसे new update चैनल को subscribe जरूर कर लिजे और आप मुझे comment करके बता सकते हैं कि मैं अगली वीडियो किस topic पर लाँ ताकि आपको और नई जानगारी मिल सके